Overseas prime one sector M में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as of fourth week of September 2023। अगर हम बात करें Overseas Prime 1 के ओवरऑल इसमें किस डायमेंशन के प्लॉट हैं, तो इसमें चार मरला और आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं और ये एक मरकज़ है बेसिकली जो Chakri Road पे फेसिंग है और ये एडजेसेंट है गेट नंबर वन के साथ और एक्सेस रोड वन के साथ, यानी कि जो भी इंडिविजुअल्स Chakri Road से अगर एम टू मोटरवे पे capital smart city के इंटरचेंज के थ्रू जाना चाहते हैं तो गेट के साथ लेफ्ट साइड पे जो पहला मरकज़ है उसके हवाले से ये वीडियो है। अगर हम बात करें एक्चुअल साइट की डेवलपमेंट की तो अप्रॉक्सीमेट तकरीबन टेन से फिफ्टीन परसेंट लैंड है जो ब्राउन हुई है, यानी कि जिस पे आप कॉन्फिडेंस के साथ कह सकते हैं कि ये वाली लैंड सोसाइटी के पास मौजूद है। रिमेनिंग एटी फाइव परसेंट से नाइन्टी परसेंट जो लैंड है वो सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है। इवन दो अगर एक्चुअल साइट पर आप देखते हैं तो वहाँ पर प्लांटेशन भी हुई हुई है, यानी कि जो जिनके पास वो लैंड है वो उस पर काश्तकारी भी कर रहे हैं और सोसाइटी के पास विजिबली तौर पर वो लैंड मौजूद नहीं है। लेकिन आने वाले दिनों में मोस्ट प्रॉब्ली वो लैंड जो है वो अंडर प्रोसेस होगी या अंडर नेगोशिएशन होगी कि किस रेट पर सोसाइटी को देना है या जो भी मामला होंगे। जब वो लैंड क्लियर होगी तो उसके बाद फिर Sector M की डेवलपमेंट स्टार्ट होगी। राइट now जे, के, एल और एम सेक्टर जो है Overseas Prime 1 के, इन चारों सेक्टर्स की जो लैंड है उनमें से कह लें तकरीबन हार्डली फाइव से टेन परसेंट लैंड है जो सोसाइटी के पास मौजूद है। रिमेनिंग लैंड्स अभी सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है। जब वहाँ पे सोसाइटी डेवलपमेंट काम करेगी तो इंशाल्लाह मैं उस हवाले से भी अपडेट कर दूंगा। राइट now जो फुटेज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एक्सेस रोड वन के साथ ये आप कंटिन्यू करते हैं towards M two motorway interchange, तो उसके साथ सारा लेफ्ट साइड वाला एरिया बनता है और लेफ्ट साइड वाले एरिया में जहाँ पे आपको मशीनरी पार्क नजर आ रही है ये सेक्टर के का एरिया है और सेक्टर के में एक कनाल और दो कनाल की डायमेंशन के प्लॉट हैं और बिल्कुल अपोजिट साइड पे सेक्टर एच है जहाँ पे एक कनाल की कटिंग्स हैं और वहीं से एक्सेस जाता है डायरेक्टली ओवरसीज़ ईस्ट को। राइट now जो भी एक सबसे ईजीएस्ट एक्सेस है इंटरचेंज से ओवरसीज़ ईस्ट के लिए वो सेक्टर एच के बीच में से जाता है। अभी आपको बैकग्राउंड में सारी लैंड्स क्लियर नजर आ रही होंगी। ये शुरू वाला जो पार्ट आपको नजर आ रहा है जिसमें आपके प्लॉट नंबर, आप कह लें कि सेक्टर एच के अगर प्लॉट की बात करें तो जो स्ट्रीट नंबर फोर में plot number one to plot number twenty two बनते हैं, इनकी लैंड जो क्लियरली विजिबल है ब्राउन हुई हुई है जहाँ मशीनरी पार्कड है। इसके अलावा ट्वेंटी थ्री से लेकर ट्वेंटी थर्टी फाइव प्लॉट नंबर तक सेक्टर एच का वो भी आपको नजर आ रहा है कि वहाँ पर लैंड है। उसकी बैक साइड पर अगर जाते हैं जिसमें स्ट्रीट फाइव है, स्ट्रीट सिक्स है, स्ट्रीट सेवन है, स्ट्रीट आगे फिर एट आ जाती है, फिर रोड टू ए आ जाता है। ये तमाम एरिया जो बनता है उसकी लैंड अभी सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है। जब उसमें डेवलपमेंट होगी तो मैं उसके हवाले से बता दूंगा। फॉर the time being अगर देखें हम, अगर इसमें कंबाइन करें Sector M को, सब मेनली जो इसमें आप पार्ट देख रहे हैं ये Sector M का है। Sector M जो है वहाँ पे चूंकि जो मोस्ट एक्सपेंसिव प्रॉपर्टीज़ हैं वो सेल की गई थी यहाँ पे। यहाँ पे चार मरला का जो कमर्शियल प्लॉट था वो था एक करोड़ पाँच लाख रुपए का और यहाँ पे जो आठ मरला कमर्शियल प्लॉट था वो एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए का प्लॉट था। तो अभी वो जो एरिया बनता है स्पेसिफिकली तो वो एरिया डिलीवर नहीं है। जब सोसाइटी की तरफ से वहाँ पर डेवलपमेंट होगी तो इंशाल्लाह मैं उसके हवाले से दोबारा वीडियो बना दूंगा। इन जनरल अगर बात की जाए Sector M की इंपॉर्टेंस के हवाले से तो Sector M जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू और in terms of visibility of capital smart city कि Chakri Road के ऊपर जिस तरह डिफरेंट हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं Chakri Road के ऊपर, उनके बड़े प्राइम लोकेशन पे बड़े अच्छी एलिवेशन के साथ क्लास के गेट बने हुए हैं। Capital smart city का अभी Chakri Road पे कोई विजिबिलिटी नहीं है। अगर आप capital smart city till the time आपको पता नहीं होगा कि आपने विजिट नहीं किया होगा पहले, आप capital smart city को उस तरह से जज नहीं कर सकते, क्योंकि Chakri Road पर जब आप आते हैं तो सबसे पहले आपकी जो सोसाइटीज़ आती हैं उनके गेट जो हैं वो बड़े प्रोमिनेंट हैं और capital smart city का अभी तक गेट मौजूद नहीं है। रीज़न इज़ कि capital smart city की मैनेजमेंट में सारा फोकस जो था वो इनसाइड डेवलपमेंट पे, जो यानी कि प्रोजेक्ट के अंदर डेवलपमेंट है, प्लॉटिंग पे, उस पर किया था। ओवरऑल जो गेट की विजिबिलिटी है या ओवरऑल जो गेट के साथ मरकज़ है उसको सोसाइटी ने अभी तक फोकस नहीं किया। लेकिन ये मरकज़ जो है ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसी मरकज़ से capital smart city की Chakri Road पर विजिबिलिटी है वो क्लियर होनी है। यानी कि इस मरकज़ में, क्योंकि किसी और प्रोजेक्ट के पास Chakri Road में मरकज़ मौजूद नहीं है, तो Chakri Road पर जो सबसे ग्रैंड मरकज़ बनेगा वो Sector M के नाम से होगा। ऑलमोस्ट यहाँ पे तकरीबन अगर मैं काउंट करूँ तकरीबन ढाई तीन सौ प्लॉट हैं, तकरीबन सारे के सारे जब प्लाजाज बनेंगे तो एक बहुत बड़ा अच्छा मरकज़ नज़र आएगा, डाउनटाउन टाइप। जब उस तरह का मरकज़ यहाँ पे बनेगा तो capital smart city की Chakri Road विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। मोटर Chakri Road के अपोजिट साइड में बात करें, जो पीछे जरार कैंप को रास्ता जाता है, उस तरफ भी सोसाइटी का एक कैंप ऑफिस मौजूद है। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग वाले से कुछ मालूमात चाहिए हो, दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।